स्वागत है आपके अपने चैनल Civil Site Visit में। गाइस आज का वीडियो है हमारा जो Parapet wall रहती है उसकी construction पे। टोटल उसके बारे में मैं बताने वाला हूँ इसमें आज। एक तो मैं बताऊँगा बेसिक चीज़ें उसकी कि कैसे आपको वो चीज़ सस्ती पड़ सकती है Parapet wall. एक तो सामने आप देख रहे हो, एक दिखने में भी ये अच्छी है, सस्ता डिज़ाइन है, इसमें कोई ज़्यादा रेट नहीं है, लेकिन इसमें कुछ चीज़ें आपको ध्यान रखनी है वो मैं आपको बताऊंगा। एक तो इसकी मैं बताऊंगा Parapet की बॉल स्टैंडर्ड थिकनेस कितनी रखनी है आपको, Height कितनी रखनी होती है, उससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है, उससे आपका खर्चा बढ़ सकता है, ये चीज़ बताऊंगा। और बताऊंगा कि मतलब कौन सी सेक्शन हम यूज़ करें कि वो अच्छा दिखेगा, क्योंकि इसमें जो आप देख रहे हो, एक तो ऐसे में रेलिंग Parapet wall आती है हमारी, रेलिंग जो यूज़ की है, एक इसमें स्टील में आती है, तो दोनों में से कौन सी अच्छी है, क्या चीज़ें आपको देखनी है, इसकी construction में भी मैं आगे दिखाऊंगा। पूरा वीडियो इस पर आज मैं लेके आया हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, कंप्लीट देखना, काफ़ी चीज़ें आपको इसमें से सीखने को मिलेंगी। तो स्टार्ट करता हूँ मैं। सबसे पहले मैं बताऊंगा जो इसमें हमने मटेरियल यूज़ किया है, जो आप देख रहे हो ये ब्लैक कलर का हमें पेंट हो चुका है, construction आगे दिखाता हूँ मैं इसकी। इसमें जो हमने बॉक्स किया है 25 एम एम बाई पचास एम एम का बॉक्स यूज़ किया है। और इसमें एक चीज़ आपको ध्यान देनी है, जो इनकी स्पेसिंग है, जो बॉक्स सेक्शन आप देख रहे हो, इनकी स्पेसिंग आपको डेढ़ सौ एम एम से ज़्यादा आपको उसमें नहीं रखनी है। हो, हा, हो सके तो एक सौ पच्चीस एम एम रखो, उससे ज़्यादा आपको इसमें स्पेसिंग नहीं देनी है, ये आपको ध्यान देना है जब भी आप रेलिंग प्रोवाइड करो। और जब रेलिंग लगवा रहे हो आप, उसमें आपके कॉलम होने चाहिए हर डिस्टेंस पे। जैसे देखो हमने तीन मीटर से लंबा इसका स्पान नहीं होना चाहिए, अगर तीन मीटर ज़्यादा हो जाता है उससे तो इसकी थिकनेस बढ़ा दो। और जैसे अगर मैं थिकनेस की बात कर रहा था आपको, तो रेलिंग की जो थिकनेस आपको रखनी है, मतलब जो Parapet की बॉल की थिकनेस होगी वो आठ इंच थिकनेस इसकी होगी होगी आठ इंच से छोटी नहीं रखनी है। क्योंकि मैं एक बार इसकी एक्सीडेंट एक बार देख चुका हूँ कि चार इंच का प्रोवाइड किया था और उसकी प्रॉपर Height भी नहीं दी थी, तो उससे स्लिपेज के कारण आदमी नीचे गिर गया था। और एक चीज़ देखने में इसको देखना है कि इसको जब रेलिंग को फिट करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आती है। और क्या आपको सावधानी देनी है, आप देख रहे होंगे जब उसकी वो फिक्स कर रहे हैं Parapet wall की रेलिंग, तो उसमें साइड पे ऑफसेट निकला हुआ है। तो ऑफसेट जो कंक्रीट के अंदर एम्बेड करना है, कभी भी ब्रिक के अंदर उसको नहीं सेट करना है, हमेशा ध्यान रखना। जो निकला हुआ है कम से कम डेढ़ सौ एम एम कंक्रीट के अंदर एम्बेड होना चाहिए। और जो आप कंक्रीट यूज़ करोगे वो आपको मिनिमम एम ट्वेंटी का ग्रेड यूज़ करना है कि आपकी उसमें अच्छे से फिक्स हो जाए। क्योंकि बाद में इसमें क्या होगा, जब भी कोई इसमें खड़ा रहेगा या थोड़ा भी पुश लगेगा तो इसमें धीरे धीरे क्रैक निकल आते हैं, मैंने देखा हुआ है। और उससे क्या होगा, धीरे धीरे हिलने लग पड़ती है, तो ये काफ़ी रिस्की हो जाती है, आपको ये ध्यान देना है। और इसको जब प्लास्टर के दौरान जो आपने एम्बेड की है, मतलब जो अंदर डाली हुई है कंक्रीट के, उसको चिकन मैश के साथ फिक्स करके फिर उसके बाद प्लास्टर करना है, जैसे आप सामने देख रहे हो। और इसमें एक डिज़ाइन आप इसके साथ जा सकते हो। देखो जो ऑफसेट बाहर निकाले हैं ब्रिक के, जैसे जैसे मतलब बीच में रेलिंग आएगी और बाकी ऑफसेट बाहर में।
और ऐसे ही जैसे ये रेलिंग यूज़ की है, बॉक्स सेक्शन यूज़ किया है, आपने मार्केट में एक रेलिंग देखी होगी जो स्टील की रेलिंग रहती है, काफ़ी घरों में आजकल यूज़ की जा रही है स्टील की रेलिंग। तो वैसे ही स्टील की पाइप्स आती हैं, तो वैसे ही आप पाइप भी इम्बेड कर सकते हो। पाइप इससे थोड़ी अच्छी दिखेंगी, लेकिन इससे थोड़ी कॉस्टली है तो आ, मैं उसको नहीं कहूँगा, लेकिन इससे ज़्यादा अच्छी वो दिखती हैं कि पाइप आती है जो आधे इंची की, वो पाइप आती है स्टील की, वो थ्रू आउट आप कर सकते हो और वो अच्छे भी थोड़ी दिखेंगी। अभी मैं बात करता हूँ इसकी, जैसे मैंने कहा था हाइट, स्टैंडर्ड हाइट कितनी रखनी होती है, तो स्टैंडर्ड हाइट मैं आपको साइड पे ले लेकिन नाप के दिखा देता हूँ, ठीक है। तो हम देख रहे हैं जैसे जो मैंने रेलिंग आपको स्टार्टिंग में दिखाई, जो Parapet wall, उसकी हाइट कितनी दिख रही है आपको, टेप दिख रही होगी नहीं, वो है हमारी एक मीटर लगा लो, मतलब साढ़े तीन फीट। और ये कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, इतने आपको प्रोवाइड करना ही करना है, क्योंकि जो I R C Indian residential code कहता है वो कहता है कि तीन फीट आपकी मिनिमम होनी चाहिए किसकी, कमर्शियल की, और रेजिडेंशियल की आपको साढ़े तीन फीट तक प्रोवाइड करनी करनी है। अगर हम थंब रूल के साथ जाएं, देखो यहाँ हमारी हो रही है एक मीटर एक सौ दस, तो मतलब ये कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और आपको ऐसे जो कॉन्ट्रैक्टर होंगे या मिस्त्री कहेंगे, वो कहेंगे कि 600 से 900 एम एम प्रोवाइड कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत तो कोई नहीं है, देखो आप सामने देख रहे होंगे ये हमारी साढ़े छः सौ एम एम की Parapet wall है, लेकिन इसमें क्या दिक्कत है, इसमें आप गिरने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। ऐसे कहा जाता है कि जो मतलब कमर होती है, थंब रूल, कमर से कमर तक आपकी Parapet wall होनी होनी चाहिए, वो सेफ्टी का एक लिया जाता है कॉन्ट्रैक्टर के दौरान। पहले मैं ऐसे प्रोवाइड करते थे कि कमर तक होनी चाहिए, लेकिन मैं कहूँगा तीन फीट आपको मिनिमम प्रोवाइड करनी है, तीन फीट से ज़्यादा आप प्रोवाइड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। तो हमारा कंफर्म हो गया कि आपको तीन फीट या 900 सौ mm से मिनिमम नहीं रखनी है Parapet wall. और दूसरी चीज़ आपको जो थिकनेस रखनी है, जो आपको 230 mm की रखनी है। अगर आप बीच में रेलिंग प्रोवाइड करते हो, जैसे ये रेलिंग प्रोवाइड की गई है, तो आपको हर तीन मीटर पे कॉलम देना ही देना है। और कॉलम जो आप इन्वाइट करोगे रेलिंग को, वो एम ट्वेंटी का ग्रेड उसमें यूज़ करना है। गाइस इसके रिलेटेड कोई भी क्वेरी है आप कमेंट करो, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। Thank you guys.